हेलो बेटा, मैं Usha Sharma, Victorious International School, Atrauli, Aligarh से। बेटा, इस वीडियो में हम क्लास सिक्स में चैप्टर थर्ड की <clears throat> जो हाफ़ रीडिंग बची है उसे करते हैं, ओके? <clears throat> हमने कहाँ तक किया था? मुर्गे ने बाग नहीं दी और सारे जानवर सोते ही रह गए, ओके? अब देखिए धीरे धीरे सूरज और भी चढ़ गया, यानी सभी जानवर अब भी सो रहे हैं। अब मुर्गे को भूख लगी। उसने इधर देखा, उधर देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा। फिर उसे याद आया कि घोड़े के लिए बहुत सारे चने रखे होंगे। खूं हमेशा कोशिश करता था कि घोड़े के लिए रखे चने खा ले, लेकिन घोड़ा खाने ही नहीं देता था। रोज कोशिश करता था खाने की, पर चूँकि घोड़ा जगा रहता था तो वह नहीं खाने देता था। आज खूं को लगा कि घोड़ा तो सो रहा है, इसलिए अब मौका है। मुर्गा पेड़ के, पेड़ से उतर आया और चने खाने लगा। उसने खूब चने खाए, खाता गया खाता गया खाता गया। इतना खाया इतना खाया कि वह फूल कर एकदम गेंद की तरह गोल मटोल कुप्पा हो गया। उसने एक बड़ी सी डकार ली, पेट भर गया तो डकार आई उसे, और धप से बैठ गया। अब उससे चलते ही नहीं बनता था, क्योंकि बहुत सारा खा लिया था ना तो चल भी नहीं पा रहा था। इतने में वहाँ लोमड़ी आई। लोमड़ी ने देखा, अरे वाह, मुर्गे से तो चलते ही नहीं बनता है, अब बचकर कहाँ जाएगा। मुर्गा बेचारा बुरी तरह घबरा गया। उसने डर के मारे एकदम पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन उससे तो हिलते ही नहीं बना। लोमड़ी को देखकर वह घबरा गया और पीछे को उसने हटना चाहा, लेकिन वह नहीं उठ पा रहा था। क्यों नहीं उठ पा रहा था? क्योंकि उसने चने बहुत ज़्यादा खा लिए थे। अब लोमड़ी उसकी तरफ़ बढ़ने लगी। उसका मुँह खुला हुआ था, उसके पहने पहने दांत चमक रहे थे, लाल लाल जीभ लपलपा रही थी और मुँह से लार टपक रही थी। किसके मुँह से टपक रही थी? लोमड़ी के मुँह से। मैं तुमको खा जाऊँगी, लोमड़ी ने कहा। क्या कहा लोमड़ी ने? कि अब मैं तुम्हें खा लूँगी, मैं तुमको खा जाऊँगी। लोमड़ी और भी पास आ गई। खूं को उसकी काली नाक और चमकती आँखें दिखने लगीं। लोमड़ी खूं पर झपटकर उसकी गर्दन दबोचने ही वाली थी कि अचानक अचानक मुर्गे को कुछ याद आ गया। वह ज़ोर से चिल्लाया, कुकड़ू को। यह सुनते ही सभी जानवर जाग उठे। उन्होंने देखा कि लोमड़ी मुर्गे पर झपटने वाली है। कुत्ता तेज़ी से दौड़ता हुआ आया और ज़ोर से लोमड़ी की पूंछ काट खाई। बकरी दौड़ती हुई आई और लोमड़ी को ज़ोर से सींग मार दिए। घोड़ा दौड़ता हुआ आया और लोमड़ी को इतनी दुलत्ती मारी कि लोमड़ी गुलाटी खाती हुई हवा में उछल गई। ज़मीन पर वापस गिरने के बाद वह वहाँ से भागी कि अभी तक नहीं दिखी। सभी जानवर क्या उसकी सहायता के लिए आगे आ गए, लोमड़ी को भगाने के लिए। सब उसे भगाने की तरकीब करने लगे। उस दिन के बाद से मुर्गा भी रोज समय पर कुकड़ों को करता चला आ रहा है। यस बेटा। मुर्गे की किसने सहायता की? जो सभी जानवर थे, सभी उसकी सहायता के लिए आगे आ गए। तो हमें सबसे कैसा व्यवहार करना चाहिए? मित्रवत, यानी मित्रता का व्यवहार करना चाहिए, न कि दुश्मनी की। कोई वैरभाव नहीं रखना चाहिए। ऐसा आपको भी, हमें भी, सबको ऐसा ही करना चाहिए, ओके? सो आप इसकी रीडिंग करिए समझ के, और नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट वीडियो में बताती हूँ, ओके बेटा? कमेंट करना नहीं भूलिए पर आप, ओके? सो बाय बेटा।